Hello guys, welcome back to my channel. इसमें बात करेंगे NIFTY 50 prediction for tomorrow. कल है हमारा फ्राइडे, आज तो हमारा एक्सपायरी है और एक्सपायरी में जो आज मॉर्निंग में मूव मिला जबरदस्त एंड जो मैंने आप लोगों को कैप्चर करवाया वो अगर आप मेरे टेलीग्राम पर थे तो बहुत बढ़िया बात है, अगर नहीं थे तो आपने वो मिस कर दी अपॉर्चुनिटी। आगे अगर कोई अपॉर्चुनिटी मिस नहीं करनी है तो आपको करना है टेलीग्राम ज्वाइन, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि आज मैंने कहां कहां पर आपको ट्रेड दिया था। बात करें मार्केट की तो मार्केट आज हमारा निगेटिव में 90 पॉइंट क्लोज हुआ है। आरबीआई की पॉलिसी सही थी, एक्सपेक्टेड जो था वही था कि कुछ चेंज नहीं किया जाएगा, वैसा ही हुआ। मार्केट ने उस टाइम में एक मूव दिया, मार्केट में शार्प मूव आया 10 बजे, लेकिन उसके बाद एक बड़ा फॉल, यानी कि बहुत सारे लोगों को वहां पर ट्रैप किया गया। क्या हम ट्रैप हुए? नहीं ट्रैप हुए। हमने वहां पर बनाया पैसा, कैसे वो मैं आप लोग को अभी बता देता हूं। तो आप देख सकते हैं कि मॉर्निंग की वीडियो में एक सेकंड दो मेरे को, यहाँ पर अगर आप देखोगे कल का जो सिनेरियो था वो था कि मार्केट बुलिश हो सकता है, लेकिन सुबह की वीडियो में ही मैंने आप लोग को बता दिया था कि हम गैप डाउन ओपन हो सकते हैं। अगर आप ये वीडियो देखोगे जो 10 घंटे पहले डाली है, यहाँ पर मैंने क्लियर कट बताया था कि हमारा मार्केट उन्नीस हज़ार छह सौ के आसपास ओपन हो सकता है और हम कहाँ पर ओपन हुए थे, मॉर्निंग में उन्नीस हज़ार छह सौ दस के आसपास हमने ओपनिंग दी, ठीक है। उसके बाद एक गैप क्रिएशन हुआ, यहाँ पर विद इन 5 मिनट हमने अपना फर्स्ट ट्रेड प्लान किया और उसको एग्जीक्यूट किया और पैसा भी बनाया। सारे प्रूफ मैं आपको 2 मिनट में दिखा दूंगा। Then उसके बाद एक बड़ा फॉल मिला, इसमें भी हमने अच्छा पैसा बनाया। Then उसके बाद एक flag flag and pole pattern मिला, उसमें भी मैंने आप लोग को अपडेट दिया। एक मिनट दो, मैं सब कुछ आपको दिखाता हूँ एक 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 करके। तो अगर आप यहाँ पर नोटिस करेंगे तो ये देख सकते हो आप, ये टाइमिंग है ग्यारह बज के चौंतीस मिनट की। यहाँ पर जब ये फ्लैग, फ्लैग एंड पोल बन रहा था तभी मैंने ये आपको बना के डाल दिया था, ठीक है। जिसने यहाँ पर ब-, बनाई है ट्रेड, वेल बहुत बढ़िया बात है, नहीं बनाई है तो आपकी मिस्टेक है, because आपको पता ही नहीं है कि फ्लैग पोल होता क्या है। तो आपको नॉलेज लेना ज़रूरी है, नॉलेज के बिना आप पैसा नहीं बना पाओगे ऑप्शन बाइंग में। अब बात करें कि हमने अपनी पहली ट्रेड कब दे दी थी, तो आप देख सकते हो कि कितना जल्दी हमारे मेंबर्स क्विक प्रॉफिट बनाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो नौ बज के तीस मिनट पे हमारा पहला ट्रेड खत्म हो गया था, जहां पर लोगों ने नौ सौ सैंतीस, पाँच सौ, चार सौ सतानवे, दो हज़ार, तीन सौ, दो सौ पैंतालीस, आठ हज़ार, सात हज़ार, ये सारे प्रॉफिट मॉर्निंग के आधे एक घंटे में लोगों ने बना लिया था। ये अगर आप देखोगे तो ये नौ पैंतीस का ट्रेड है। इसके बाद अगर मैं आपको प्रॉफिट दिखाऊं तो ये जो प्रॉफिट दिख रहा है ये दस बज के बारह मिनट का प्रॉफिट है, ये भी पच्चीस सौ का प्रॉफिट है। उसके बाद ये देख सकते हो दस बज के सत्रह मिनट पर हमारे एक मेंबर ने टोटल अठारह हज़ार रुपये बना लिए थे। आप बनाना चाहते हो तो आपको मेरे से कनेक्ट करना पड़ेगा, उसका इन्फॉर्मेशन आपको सब इधर मिल जाएगा। ये देख सकते हो बाकी के प्रॉफिट कितने शानदार, और ये आज नहीं एवरी डे प्रॉफिट बनवा रहा हूं मैं अपने मेंबर्स का, और टेलीग्राम पर भी साथ साथ आप लोगों को ट्रेड्स देता हूं, बट दिक्कत है आप लोग लेते नहीं हो, ये प्रॉब्लम है। अब बात करूंगा, मैंने सुबह आप लोग को एक चीज़ बताई थी कि जब तक हमारा मार्केट इस चैनल में है आप कुछ मत करो। वो चैनल मैंने आपको साफ साफ बना के दिया था, वो चैनल था ये।
मैंने आपको बोला था कि ये ऊपर वाला लाइन और नीचे वाला लाइन जब तक नहीं निकलता है तब तक आप कुछ नहीं करेंगे। और आप देख सकते हैं उसके बाद जब फॉल आया तो हमारा जब नीचे वाला ये लाइन निकला है, आप देख सकते हैं कि ऊपर से रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस और उसका एक बड़ी कैंडल और उसके बाद बड़ा फॉल। तो अगर आप लोग 19,570 के नीचे भी बाई करते तो मार्केट 500 तक गया था, आपको 70 पॉइंट मिलते मेरे भाई, 70 पॉइंट, ठीक है। उसके बाद और भी ट्रेड्स कराई, फ्लैग एंड पोल पे आपको बताया, और ये सारी ट्रेड ना आपको ऐसे ही मिलती है इतना आराम से, फिर भी आप लोग पैसा जब नहीं बनाते ना तब बड़ा बेकार लगता है। तो आप लोग भाई पैसा बनाओ। थ्री पी एम पे आज ज़्यादा बड़ा कुछ मिला नहीं, 10-12 पॉइंट का ट्रेड मिला तो मैं वो बताना चाहूँगा ही नहीं, because जब तक 15 से 20 पॉइंट नहीं बनते हैं थ्री पी एम तब तक हम ट्रेड नहीं बनवाते हैं। एक और ट्रेड हमने प्लान किया था जो था हमारा कहाँ पर बनवाया था, जो कि स्पेशल सिर्फ मेंबर, मेंबर्स लोगों को मैंने ट्रेड दिया था। Nineteen thousand three, nineteen thousand five forty पे ट्रेड था हमारा, वहाँ से हमारा मार्केट नीचे आया था और वो ट्रेड था ये वाले लेवल पर। अगर आप नोटिस करेंगे यहाँ पर हमने ट्रेड बनवाया था, जब मार्केट दोबारा फॉल किया था, मार्केट ने रिटेस्ट किया ऊपर और उसके बाद जब निकला तो वहाँ पर ट्रेड बनवाया था और वो भी हमारा 19,503 तक गया था, ठीक है। लेकिन ये मेंबर्स का था तो वो मैंने आप लोग को बताया नहीं है, ठीक है। सिर्फ दो ही ट्रेड मिलते हैं, बाकी ट्रेड्स मेंबर के लिए रहते हैं। तो अगर आपको ज्वाइन करना है मुझे तो बाकी इन्फॉर्मेशन आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब बात कर लेते हैं, देखो मैंने दिखा दिया कि आज का प्रॉफिट क्या बना है। ऐसे हम रोजाना प्रॉफिट बनाते हैं, आप रोज वीडियो जाके देखो पुरानी, आपको रोजाना स्क्रीनशॉट मिल जाएंगे एंड वो रियल है, यहाँ पर कुछ फेक नहीं चल रहा है, यहाँ पर भाई पूरे दिन मेहनत चलती है। अब बात करते हैं मार्केट अब क्या कर सकता है, कौन से लेवल इंपॉर्टेंट है। देखिए कल भी मैंने आप लोग को ये बना के दिया था, इसके ऊपर ये वाला मूव कैप्चर करवाया था। आज भी मैंने ये फ्लैग एंड पोल बना के दिया, इसके ऊपर ये मूव कैप्चर करवाया। तो यार ये सब कुछ आपको मिलेगा तब जब आप एक्टिव रहोगे, ठीक है। तुमको पका पकाया ट्रेंड नहीं दूंगा, क्योंकि यहाँ पर लर्निंग के साथ काम हो रहा है, ना कि आपको टिप्स प्रोवाइड कराए जा रहे हैं। जो टिप दे रहे हैं तो आप उनके पास जाओ तो बढ़िया रहेगा, अपना पूरा लॉस कर देना और फिर आना मेरे पास कि भाई मैं इतना लॉस कर चुका, अब आप सिखा दो, तब हम सिखाएंगे आपको, ठीक है। क्योंकि पहले तो किसी को समझ में आती नहीं है चीज़, तो जब भाई लॉसेज होंगे तब आएगी आपको बात समझ में। अब बात करें इंपॉर्टेंट लेवल्स के बारे में, तो भाई मार्केट ना वापस से उसी रेंज में फंसा हुआ है। आप एक चीज़ नोटिस करो, मार्केट हमारा कल ये रैली दिया, मॉर्निंग में ही इसको साफ कर दिया और आज कहीं यहाँ पर क्लोजिंग दे दिया। पहले ही मार्केट इस रेंज में चल रहा था, मार्केट आज उसके नीचे वाली रेंज में आ गया है दोबारा से। तो अब क्या इंपॉर्टेंट है, क्या करें, कहाँ पर ट्रेड बनाएं, सबसे बड़ी बात तो ये हो जाती है आप लोगों के लिए। तो अगर आप नोटिस करोगे तो आज मार्केट ने कहाँ कहाँ से रेजिस्टेंस लिए हैं, वो हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट दिन आज काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। डाउन साइड की बात करें, आपको क्लियर कट समझ आ रहा है कि 19,500 एक सपोर्ट लेवल है, पहले से भी था और आज भी मार्केट ने अच्छा सपोर्ट वहां पर लिया है। तो क्लियर कट अगर हम इसके नीचे निकलते हैं, बड़ी कोई कैंडल बनती है, आप लोग को पुट में जाना है, आपका टारगेट होगा 19,400 फोर्टी का जो ये नीचे का ट्रेंड लाइन आ रहा है, ठीक है, ये हमारा डाउन साइड के लिए प्लान है। अगर हम इसके नीचे भी निकल जाते हैं, यानी कि 19,440 के निकल नीचे निकल जाएंगे, तब आपका टारगेट क्या रहेगा, देन आपका टारगेट हो जाएगा 19,400। अगर हम 440 निकालते हैं तो आपका टारगेट 400 हो जाएगा। यहाँ पर एक ये छोटा सा सपोर्ट है, I don't think कि यहाँ पर सपोर्ट वापस से मिलेगा। इसको अगर हम बड़ा कर देते हैं तो ये 19,460, देखो कल अगर हम निकालते हैं 19,500, then 450, 460 उसको निकालेंगे, देन आपको कंफर्म करना है कि 440 भी निकलना चाहिए। उसके बाद हम वापस से आ जाएंगे 400 अब तक। 400 निकालेंगे तो 350, 360 और 350, 360 निकालेंगे तो 320। ये आपके डाउन साइड के टारगेट हैं। अब बात कर लेते हैं भाई ऊपर क्या हो सकता है, ऊपर के लिए भी कुछ बता दो तो वो भी बताते हैं आपको। हमारा मार्केट 90,550 पर है, अगर हम 90,560 निकालते हैं देन आपको जाना है कॉल के अंदर। कॉल के अंदर आपका टारगेट क्या होगा, पहला टारगेट होगा आपका 580, क्योंकि 580 आप देख सकते हैं ये वाला लेवल है जहाँ पर मार्केट सुबह सपोर्ट लिया था, उसके बाद ये लेवल है जहाँ से मार्केट रेजिस्टेंस लिया था। तो 560 निकालेंगे तो 580 तक जाएंगे, 580 के बाद 600। ये लेवल थोड़ा सा कंफ्यूजिंग रहने वाला है, तो जिसको भी ट्रेड बनानी होगी तो 580 के अराउंड बनाएगा कॉल साइड में, और टारगेट 600 का होना चाहिए। अगर कहीं भी रिजेक्शन मिले किसी भी कैंडल में, जैसे कि यहाँ पर अगर देखने को मिल रहा है आपको, तो आपको आउट हो जाना है, ठीक है। देखो इस टाइप की जो कैंडल बनी है ना, यहाँ पर आपको आउट हो जाना है। ये कैंडल गई थी 600 तक, लेकिन क्लोजिंग दिया है लगभग 585 के आसपास, तो ऐसी कुछ कैंडल बनेगी तो आपको निकल जाना है। Then safe side, safe side आप बनेगी 90,600 के ऊपर, और इसको और अगर हम बड़ा कर दें इस ट्रेंड लाइन को, तो ये कल के दिन कहाँ पे मिलती है, ये 90,660 पे मिलती है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारा हाई भी है, तो ये, ये आपके ऊपर के लेवल बन जाते हैं, ठीक है। अब कौन से लेवल निकल के आए, 2 मिनट दो। ये भाई द ट्रेड रूम भाई ने कुछ तो अपना एक, आ, वीडियो डाला है, आप जाके देख लेना। ऊपर हमारे नोटिफिकेशन आए क्योंकि हम भी देखते हैं, ठीक है, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो अगर हम बात करें ये, तो अगर हम इसके ऊपर निकलते हैं 90,560 के ऊपर, देन आपके लिए 580 का लेवल है, देन उसके बाद 600 का लेवल है, देन यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, 615, 620 के ऊपर आपको ट्रेड बनानी है 640 के लिए, और 640 के ऊपर आपको ट्रेड बनानी है। ये जो अपना ये लाइन आ रहा है ना ट्रेंड लाइन, इसके लिए एक सेकंड इसको और बड़ा करें तब समझ में आएगा कहाँ तक ये जा रहा है, क्योंकि यहाँ पर थोड़ा कल दिक्कत दे सकता है मार्केट, क्योंकि यहाँ पर आप देखो दो ट्रेंड लाइन है, एक बहुत पहले से चलती हुई आ रही है और ये एक अभी रिसेंट हमारी चलना चालू हुई है। तो यहाँ पर आपको बहुत ही सोच समझ के करना पड़ेगा। कल फ्राइडे है, लॉस कोई भी नहीं करेगा। अगर पहली ट्रेड में आपका फ़ायदा बन जाता है तो मार्केट से हो जाना आउट, क्योंकि उसमें ही आपकी भलाई है, ठीक है। तो ये जो रेंज है ना, ये 600 से 610, 620, यहाँ पर आप कुछ मत करना।
अगर करना है तो आपको फटाक से 600 पर ही बाइंग करनी पड़ेगी। आप ऐसा नहीं कर सकते कि 610 पे बाइंग कर रहे हैं, अगर आप ऐसा करोगे तो आप फंस सकते हो, ठीक है। आपको एक स्टॉप लॉस लेके चलना पड़ता है और स्टॉप लॉस आपका ढंग का होना चाहिए, अदरवाइज हमेशा स्टॉप लॉस को खवाओगे, ठीक है। यहाँ पर देखो एक ये गैप क्रिएशन है, तो मार्केट यहाँ पे पक्का रेजिस्टेंस लेगा इस एरिया में, तो वो आप लोगों को देख के रखना है, ठीक है। ये एक, एक एरिया है जहाँ पर मार्केट में थोड़ा सा दिक्कत करेगा। कहाँ पे? 515 से लेके 525 मान लो, इसमें रेंज में थोड़ा सा दिक्कत करेगा। देन अगर हम इसको निकालते हैं, यानी कि इस हाई को निकालते हैं, तब हम बुलिश होंगे और ये बुलिशनेस जाएगी 680 तक, और उसके बाद हमारी ये ट्रेंड लाइन 700 के आसपास कटेगी कल के दिन, तो वहाँ तक हम जा सकते हैं। अगर यहाँ पे काटेगी तो यहाँ पर अच्छा टारगेट बनेगा, अगर इन दोनों का कटेगा यानी कि ये ट्रेंड लाइन भी कटेगी और ये जो रेंज है ये भी कटेगा, यानी कि 680 के ऊपर हम बुलिश होंगे, 700 के नहीं 720 के लेवल के लिए, ठीक है। आई होप आप लोग को वीडियो समझ में आ गई होगी, नहीं आई है तो रुको, वापस से देखो, उसके बाद वापस से प्लान करो। बाकी तो मैं आपको टेलीग्राम पर ट्रेड्स बताऊंगा ही, तो उधर भी आप ज्वाइन रहिए ताकि चीज़ें आपको समझ में आ पाएँ। आई होप वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, टेलीग्राम को ज्वाइन करें, बिकॉज यहाँ से आपका श्योर पैसा बनेगा। प्रूफ मैंने आप लोग को दिखा दिए हैं। बाकी कमेंट सेक्शन में कुछ पूछना चाहते हो मेरे से पूछो, मैं उसका आंसर आप लोग को कर दूंगा। थैंक यू सो मच. मिलते हैं कल सुबह की वीडियो में, बिकॉज प्री मार्केट वीडियो उतनी ही इंपॉर्टेंट है जितना आपके लिए मॉर्निंग का ट्रेड लेना, तो उसको ज्वाइन करो एंड टेलीग्राम को ज्वाइन करो। Thank you.